हेलो दोस्तों, दोस्तों दुनिया भर में विशाल पेमाने पर कोईले की कमी को महसूस किया जा रहा है इसका असर भारत में भी देखने को मिल रहा है डेस के कई पावर प्लांट में महस्क कुछी डीनों का कोईला स्टोक बचा हुआ है एसे में संभावना ये जताई जा रही है कि जल्दी एक विशाल पेमाने पर देश को बिजली संकट का सामना करना पड़ सकता है दोस्तों इसका एक नकारत्मक प्रबाव देश की अर्थ वेवस्ता पर पड़ेगा बिजली ना होने के कारण कई इंडस्ट्रिज ठर्म सकती है और इसका सीधा असर देश के लाखों लोगों और उनकी आमदनी पर पड़ने वाला है दोस्तों कोईला संकट की इस विकट परिस्तिती में आपके भीतर ये सवाल जरूर उठा होगा कि आखिर कोईले की सहाईता से बिजली का उटपादन केसे किया जाता है दोस्तों इसी कड़ी में आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले है तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते है दोस्तो सबसे पहले खड़ानों से मालगाड़ी या किसी अन्य साधनों की मदद से पावर प्लांट टक कोईले को मंगाया जाता है कोईले को मंगाने के बाद उसको बारिक पाउडर के समान पीसा जाता है ताकि उसका इस्तेमाल आगे के कारियों के लिए किया जा सके दोस्तों फिर पीसे हुए इस कोईले का प्रयोग बोईलर के भीतर पानी को गरम करने के लिए होता है पानी जब काफी गरम हो जाता है तो वह एक हाई प्रेसर स्थीम के रूप में बदल जाता है फिर इस हाई प्रेसर स्थीम का इस्तेमाल करके टर्बाइन को काफी टेजी से खुमाया जाता है ये टर्बाइन जनरेटर से जुड़े हुए होते है तर्बाइन जब खुमते है तो जनरेटर के भीतर मेगनेटिक फिल्ड उत्पन होती है इसी मेगनेटिक फिल्ड की मदद से बिजली बनती है और ग्रिड के सहारे उसे देश भर में पहुचाया जाता है दोस्तों भरत दुनिया का दुसरा सबसे बड़ा कोईला उत्पादक देश है उसके बावजुद देश को विशाल स्थर पर कोईले की कमी का सामना करना पड़ रहा है इसका एक बड़ा कारण ये बताया जा रहा है कि बीते साल कोरोना महामारी के कारण दुनिया भर में कोईले का उत्पादक काफी कम कर दिया गया था जिसका असर आप देखने को मिर रहा है और वही दूसरी तरफ देश में मौनसून सीजन के समय खुब बारिश हुई थी एसे में कई ख़ड़ानों के बंद होने के वज़ह से कोईले का उत्पादन परियप मात्रा में नहीं हो सका तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीस हिसे लाइक और शेर कर दे और चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले तो दोस्तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल देन भाइ थैंक यू फो वाचिंग तिल देन भाइ थैंक यू फो वाचिंग